फ्रेंड्स आप देख रहे हैं भव्या हेल्थ केर तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडिय को रखना है अगर आपको लंबे समय तक ता जा तो इसको जानते हैं कि स्टोर करने का तरीका क्या होता है तो चलिए देखते हमारी इस वीडियो को दही, दूट, घी, पनीर जैसे बहुत सारे डेरी प्रोडक्ट हैं जिनकी आविश्यक्ता हमें हर रोज पड़ती है लेकिन इन सारे समानों को रखते वक्त अगर थोड़ी सी लापरवाई हो जाए तो इने खराब होने में जरा सी भी देर नहीं लगती वही अगर थोड़ी कि इसी साफधानी इन सारे डेरी प्रोड़क्ट संग दिखाई जाए तो इनका उपयोग लंबे वक्त तक किया जा सकता है आज हम आपको दही से लेकर पनीर तक को रखने के लिए चोटे टिप्स बाटने जा रहे हैं योकि आपकी दिक्कतों को दूर कर सकते हैं तो पहले बात करते हैं दूद की दूद एक ऐसा डेरी प्रोड़क्ट है जो हर घर में रोजाना इस्तमाल होता है फिर वो चाहे चाये कौफी या फिर नाश्टे के रोप में ही क्यों ना हो लेकिन अगर इसे जरा सी भी लापरवाहे के साथ रखा जाए तो ये खराब हो ज अगर ये जल्दी खराब होने वाला है तो इसे उबाल कर रखें दूद को उबालने के लिए हमेशा एक साफ और धुले हुए बरतन का ही इस्तमाल करें अब जानते हैं गी के बारे में सुवस्त शरीर के लिए गी का सेवन करना चाहिए हाला कि गी रूम के तापमान पर खर के अलावा घी निकालते वक्त सुखे चम्मच का परियोग करें सबसे मैं तो बात यह है कि इसे यूवी किर्णों से दूर रखें क्योंकि ये घी को खराब कर सकता है पनीर पनीर को लंबे वक्त तक फ्रेश रखना चाहते हैं तो इसे ब्लॉटिंग पेपर में अच्छे से लपेट कर रखें या फिर आप ऐसा भी कर सकती है कि किसी कीले मलमल के कपड़े में अच्छे से लपेट कर फ्रेज में रखने से ये जल्दी खराब नहीं होता है अगर आपकी वास ब्लॉटिंग पेपर या मलमल का कपड़ा दोनों ही नहीं है तो सिर्फ एक पानी के बरतन में पनीर को डुबो कर फ्रेज में रखते हैं लेकिन आपको ख्याल रखना है कि हर रोज इसका पानी बदल दिया करें ऐसा करने से पनीर फ्रेज में लंबे वक्त तक ताजा बना रहेगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हमने जाने कुछ ऐसे डेरी प्रोड़क्स जो डेली हम यूज करते हैं अपने खान पान में जैसे की दू, दही, पनी और इन सबी चीज़ों को लंबे समय तक ताजा रखने के लिए हमें किन तरीकों का अपनाना चाहिए अगर आपको हमारी आज की वीडियो हेल्फुल लगी है तो इसे अपने दोस्तों और रेलेटिवस के साथ ज़रूर शेयर करें चिल देन, बी हल्दी, बी हैपी, और बी फिट